क्या था?
तुम्हारा शक सही था, झूमर की रस्सी को काटा गया था। मेरा दूसरा सवाल।
परी पे झूमर गिरने के मामले में Sanju Ne Bulayi Police, पुलिस ने किया Neeti Se Sawal जवाब। Colors TV शो parineeti के अपकमिंग एपिसोड में हमें ये देखने मिलेगा जैसा कि नीति परी की प्रेगनेंसी को लेकर सवाल बनाने लग जाती है और संजू और संजू के परिवार वालों से पूछने लग जाती है कि आखिरकार परी की शादी तो अभी-अभी हुई है, जब नीति को होश आया था तो इतनी जल्दी परी प्रेग्नेंट कैसे हो सकती है। वहीं दूसरी तरफ ठीक उसी वक्त पुलिस आ पहुंचती है और पुलिस का नाम सुनते ही नीति काफ़ी ज़्यादा घबरा जाती है और ये कहने लग जाती है कि सिर्फ झूमर ही तो गिरा था, तो झूमर गिरने के मामले में पुलिस भला क्यों आई है। यहाँ पर संजू ये बोलने लग जाता है कि उसे शक है कि परी पर जो झूमर गिरा था वो कोई एक्सीडेंट नहीं बल्कि एक हमला था और परी पर किसने हमला किया था इस बात का पता लगाने के लिए संजू ने पुलिस बुलवाई है। यहाँ पर पुलिस आकर नीति संग अकेले में पूछताछ करने लग जाती है और नीति से पुलिस का ये सवाल होता है कि आखिरकार परी से नीति का क्या रिश्ता है। नीति यहाँ पर पुलिस के सवालों के जवाब देती हुई नजर आने वाली है। वहीं दूसरी तरफ पुलिस ये बात आकर सबको बता देती है कि परी के ऊपर जो झूमर गिरा था वो सच में कोई एक्सीडेंट नहीं था बल्कि एक बना बनाया प्लान था, क्योंकि झूमर की रस्सी को काटा गया था। और ये सच सुनने के बाद संजू पुलिस से ये सवाल करता है तो आखिरकार वो कौन सा शख्स है जिसने परी पर ये जानलेवा हमला किया था और उस पर झूमर गिराया था। अब ये देखना इंटरेस्टिंग होने वाला है कि पुलिस लेगी किसका नाम। जानने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।